हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vivek Mishra trading में। मिस्टर हम लोग जिस शेयर के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं Jammu and Kashmir Bank है। क्वार्टर थ्री के इसके रिजल्ट आ गए हैं, तो कैसे आए हैं रिजल्ट उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। लास्ट टाइम जब हम लोगों ने अपडेट लिया था तब इसके क्वार्टर टू पे लिया था, उससे पहले हम लोगों ने क्वार्टर वन के अराउंड अपडेट लिया था। दोस्तों इन तीन मतलब हम लोग अगर पूरे नौ महीने का टोटल कर लें, क्योंकि क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं, तो ट्वेंटी एट रुपीज़ के अराउंड शेयर trade कर रहा था। उस हिसाब से अच्छा खासा मूव किया, क्योंकि अभी फिफ्टी एट रुपीज़ पे फिफ्टी फोर पे हमको देखने को मिलता है और भी ऊपर गया था, पर थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग होके डाउन आया है। तो अभी जो लेटेस्ट की सभी कंडीशन होगी उसके ऊपर बात करेंगे, कहाँ पे अब पॉइंट मिलेगा ब्रेकआउट का कि वहाँ से ऊपर जाएगा, वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। quarterly रिजल्ट्स को भी समझेंगे जो अभी क्वार्टर थ्री के आए हैं। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए, जो चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पर रखें, जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस नहीं होंगे। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, quarterly earning रिजल्ट्स के लिए। लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फटाफट ज्वाइन करिए। समझते हैं दोस्तों, तो Jammu and Kashmir Bank जो है अभी हम लोगों को करंटली देखने को मिलता है fifty four rupees thirty five पैसे के अराउंड। और इसका ट्रेंड की बात करें दोस्तों तो पॉजिटिव ही है, क्योंकि अब इसको देखेंगे जून से अगर देखेंगे तो ट्वेंटी एट रुपीज़ के ट्वेंटी फाइव पे भी गया था, मतलब एक अच्छा रेंज में चला गया था ये शेयर, हम लोगों को खरीदने के जोन में था। और यहाँ से हम लोगों को टारगेट जो है वो काफ़ी सही मिला भी था। यहाँ से मैंने आप लोगों को टारगेट भी अच्छा खासा दिया था। फोर्टी एट रुपीज़ के अराउंड जब आया था तो मैंने आपको बताया था कि ब्रेकआउट देगा तो हम लोग इस पे और टारगेट देख सकते हैं। वो सारी चीज़ें हम लोगों ने एक्सप्लेन पहले ही मतलब समझा दिया था। अभी अर्निंग पर शेयर की बात करें तो 7.25 की दिखती है, बढ़िया सी मार्केट कैपिटल है, प्राइस अर्निंग रेशियो भी सही जगह है अपने सेक्टर के हिसाब से j&k bank पे। और अगर चीज़ें मैं आपको बताऊं दोस्तों तो 12 महीने की अगर कंडीशन आप व्यू करेंगे तो अच्छा प्रॉफिट ग्रोथ रहा है, सेल में भी ठीक ठाक रहता है। ऑल टाइम हाई की बात करें तो दो सौ रुपये तक ये शेयर जा रखा है। करंटली बुक वैल्यू इसकी एट्टी फाइव रुपीज़ सिक्सटी पैसे है, तो आपको ये एक तरीके से अभी जो करंट प्राइस है उस हिसाब से काफ़ी कम देखने को मिलता है, जबकि फेस वैल्यू कंपनी की अब वन है। प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो हम लोगों को देखने को मिलेगा 68% की, जो कि अच्छी खासी परसेंटेज है। क्यू ऑन क्यू बेसिस पे देखें तो 28.1% का यहाँ पे हम लोगों को ग्रोथ देखने को मिलता है। तो अभी इसी को हम लोग समझेंगे विस्तार से। Q on return on equity की बात करें तो 6.69% का देखने को मिलता है। quarterly रिजल्ट में अगर आप नज़र डालेंगे दोस्तों तो सबसे पहले हम लोग अभी जो दिसंबर का समझेंगे उसके ऊपर तो रहने ही वाला है हमारा व्यू, पर हम प्रीवियस क्वार्टर और लास्ट ईयर का भी दिसंबर का डाटा देखेंगे कंपेयर करने के लिए। तो सबसे पहले फाइनेंसिंग प्रॉफिट में देखें तो लास्ट ईयर 135 करोड़ का हुआ था, उस हिसाब से इसका नंबर जो है इस बार काफी बेहतरीन जंप करता हुआ दिखाई दिया है, क्योंकि 274 करोड़ का ऑपरेटिंग से प्रॉफिट हमको देखने को मिलता है।
और दोस्तों अगर सितंबर का देखें तो उससे भी थोड़ा यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिल जाती है। अब अगर हम लोग लास्ट ईयर का नेट प्रॉफिट में देखें दोस्तों तो 169 करोड़ का था, तो उस हिसाब से इस बार जो है 307 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, तो बहुत बड़ी जंप है यहाँ पे भी। सितंबर 2022 में देखें तो 240 करोड़ का था, तो क्लियरली बहुत अच्छी ग्रोथ यहाँ पे हमको देखने को मिलती है। कहाँ पे एक टाइम पे नेगेटिव में नंबर थे, कहीं पे खराब थे, इस हिसाब से ये बैंक अब जो है रीजनल बैंक में आता है, मतलब J&K के अंदर ही होगा, इसकी बहुत सारी सर्विसेज वहाँ पे मिलेगी। हाँ, इसकी ऐसा नहीं है कि कहीं और पे ऐसा ओपन नहीं हो सकता, बट मेन रूप से देखिए यहाँ पे रीजनल बैंक मेंशन है, तो उस हिसाब से मैं कह रहा हूँ। बाकी अगर हम लोग दोस्तों इसकी और चीज़ों पे बात करें तो जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी यहाँ पे होती हुई दिखाई पड़ी है। अगर हम लोग इसका रिकॉर्ड ट्रैक करें तो कुछ कुछ साल जो हैं नेगेटिव में भी रहे हैं इसके, पर अभी जो प्रीवियस अगर दो साल का देखें तो वहाँ से नंबर अच्छे हैं। कोविड के बाद से ऐसा लग रहा है बहुत मजबूती से ये उभर रहा है। Eight hundred seven, eight hundred twenty seven crore का इसका नेट प्रॉफिट देखने को मिल जाता है, तो बहुत बेहतरीन यहाँ पे ग्रोथ है। बाकी अगर हम लोग इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे नजर डालें तो दिसंबर के डाटा में हमको ये भी नजर आएगा कि 68.03% इसका प्रोमोटर्स का होल्डिंग हो जाता है। फिर उसके बाद फॉरेन के लोग भी इसमें 1.96% की अपनी होल्डिंग रखते हैं, जो कि पहले काफ़ी ज़्यादा थी, धीरे धीरे रिड्यूस हुई है। बाकी यहाँ पे हम लोग डोमेस्टिक इन्वेस्टर की बात करें तो 2.778 का रहता है। उसके बाद जो पब्लिक के पास है वो 27.323% देखने को मिलता है, जो कि अच्छा खासा यहाँ पे well divided share holding patterns हमको देखने को मिल जाता है। चार्ट पे अगर अपडेट लें, देखिए दोस्तों पहले मैं थोड़ा सा आपको रिकॉल कराता हूं कि जो मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था उसके बाद अभी क्या अपडेट है। तो लास्ट टाइम हम लोगों ने जब ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ नाइन्टी पैसे पे बात किया था तो अट्ठाईस उनतीस रुपए से लेके तीस रुपए, मतलब एक ही दो रुपए का गैप था, उसके बीच में बाई की कॉल थी। फिर target thirty three, thirty six, forty two rupees का था। फिर एक कंडीशंस थी कि ये फोर्टी एट रुपीज़ ट्वेंटी पैसे के ऊपर ब्रेक करता है। देखिए दोस्तों ये कितना अच्छा था, यहाँ पे जब इसने ब्रेक किया तो उसके बाद आप देखिए कितनी सारी इन्वेस्टमेंट आई है। इस पॉइंट को ब्रेक करते ही शेयर हम लोगों को सिक्सटी रुपीज़ के अराउंड तक गया। बाद में भले प्रॉफिट बुकिंग होके बिलो आया, पर ये जो कंडीशन है जब इसको 48 को इसने लेवल को ब्रेक किया था तो काफ़ी अच्छा हमको यहाँ पे ग्रोथ होता हुआ दिखाई पड़ा था। और फिलहाल अभी जब ऐसी जो कंडीशन है वापस से इसमें दिखाई पड़ती है, और वो कौन से लेवल है वो आपको मैं यहाँ पे बताता हूँ नई बाई पोजीशन के साथ। तो करंटली जो ये जो लेवल है जिसको अब ये ब्रेक करेगा तो हमको अच्छे टारगेट देखने को मिलेंगे, वो अराउंड सिक्सटी वन रुपीज़, सिक्सटी टू रुपीज़ के अराउंड देखने को मिलता है। ये इस लेवल को इसके ऊपर क्लोजिंग करेगा दोस्तों तो हम लोग इसमें और आगे के टारगेट देख सकते हैं। और जो अभी करंटली खरीदने का जो जोन है वो अराउंड इसी के लेवल के अराउंड है, कुछ इसमें इतना चेंजेस नहीं है जो मतलब फ्रेश बाई एंट्री के लिए जाते हैं आपको इस रेंज में मिल जाता है।
नीचे के अगर सपोर्ट की बात करें तो हम लोगों को जो सपोर्ट है वो अराउंड फोर्टी सिक्स रुपीज़ सिक्सटी पैसे पे दिखता है, पर चांसेस कम हैं इतना जल्दी से इतना नीचे आने की। पर ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसीलिए कहलाएगा। अगर स्टॉप लॉस के पर्पस पे आप कोई लेवल देख रहे हैं तो वो हम लोगों को इसके ऊपर ही दिख जाता है। ये हम लोग, क्योंकि अब मैंने आपको फिफ्टी थ्री रुपीज़ थर्टी पैसे का बाई का जोन दे रखा है कि इसके अराउंड बाय करेंगे तो उससे हम बिलो थोड़ा एक दो रुपए नीचे आप यहाँ पे स्टॉप लॉस और सपोर्ट लेके चल सकते हैं, जो कि वीक सपोर्ट होने वाला है। तो सिक्सटी टू रुपीज़ फिफ्टीन पैसे को अगर ये ब्रेक करता है उसके बाद क्या, तो उसके बाद कौन कौन से टारगेट हम लोगों को मिलते हैं वो हम लोग पुराने लेवल्स देखेंगे तो हमको नजर आएगा। जैसे कि क्योंकि इसका सिक्सटी फाइव रुपीज़ से सिक्सटी टू रुपीज़ तक का तो हमेशा पूरा इसका रेजिस्टेंस लेवल में जोन है, मतलब जहां पे प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो अगर इसके ऊपर क्लोजिंग करता है तो हम लोगों को जाहिर सी बात है 90 प्लस 95 रुपीज़ के टारगेट हमको यहाँ पे मिलेंगे। तो मैं वो भी एक बार यहाँ पे मार्क कर देता हूँ। तो 90 रुपीज़ का हमको इसमें नज़र आता है, पर ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे पे भी रहता है, तो 90 रुपीज़ अभी हम लोग लेके चल लेते हैं, ठीक है। और उसके बाद अगर हम लोग कुछ पहले के अगर टारगेट की बात करें तो हमको एक टारगेट अगर इस पॉइंट को ब्रेक करेगा तो सेवेंटी टू रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे तक के भी जो नज़र आते हैं। तो इस प्रकार से इसमें फिलहाल के लिए अपडेट हो जाएगा। Thanks for watching video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।